आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार and welcome back to your own channel Dream Dose. Hope you all doing pretty well. So let's get started. आज आपका थर्ड वीडियो है, ठीक है, आ, bihar daroga mains के लिए। And again I am telling you guys, अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो maths and reasoning perfect, perfect in the sense होता है 25 क्वेश्चंस, तो मतलब 25 आउट ऑफ 25 स्कोर करो, ठीक है। और वो कैसे करना है हम आपको बताएंगे। डेली आपके जो वीडियोज़ आते हैं उसको आप फॉलो कीजिए, आप देखोगे किस तरीके से एग्जाम का अप्रोच क्या होता है किसी क्वेश्चंस को करने के लिए, ठीक है। बाकी आपके लिए कोर्स ला दिया गया है आज ही, तो आप उसे ज़रूर आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है। टोटल 8 क्वेश्चंस आज हमने लिया है। अच्छे से मैं इसे आपको समझाऊंगा और आप देखोगे कि अगर आपका समझ डेवलप हो जाता है तो आप किसी भी क्वेश्चंस को बहुत ही कम टाइम में कर लोगे और बहुत ही ईजिली तरीके से आप लोग कर लोगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है आपके सामने, ए मैन परचेस 2 फैंस। मैं हिंदी में पढ़ देता हूँ, सिंपली बता देता हूँ। कोई एक मैन है जो 2 पंखा खरीदता है, ठीक है, जिसका जो दाम है वो है 2160, दोनों पंखा का। एक पंखा का अगर आपने, ठीक है, ई एस आई मेंस अगर आपने दिया है तो आपको इस टाइप का एक क्वेश्चन वहाँ आया था, ठीक है। तो बाय सेलिंग 1 फैन, एक फैन को अगर 2 पंखा खरीदा, दोनों कितने में खरीदा, 2160 में खरीदा। एक को, ठीक है, उसने प्रॉफिट पे बेचा 15% के प्रॉफिट पे और दूसरे को उसने बेचा 9% के लॉस पे, ठीक है। तो पूछा है कि जब पूरा ये उसका ट्रांजैक्शन हुआ तो ना उसको लॉस हुआ ना उसको आ, मतलब आपका गेन हुआ, ठीक है। तो पूछा है कि कॉस्ट प्राइस क्या था हर एक फैन का, ये चीज़ आपको यहाँ पूछा गया। देखो अब जैसे ही हमने देखा, जब अगर आपने मुझसे पढ़ा हुआ है, अगर आप कहीं भी अच्छे से पढ़े हो तो आपको समझ में आएगा, जब किसी भी चीज़ को मिला दिया गया, मतलब पूरा को एक साथ मिला दिया जा रहा है, प्रॉफिट को भी लॉस को भी, मतलब क्या हो गया, मिक्सचर हो गया। तो हम मिक्सचर एलिगेशन का कंसेप्ट लगाएंगे और विद इन ए सेकेंड ये क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। वो कैसे होता है तो हमने आपको समझाया है। देखो इसको कैसे विद इन ए सेकेंड हम लोग सॉल्व करेंगे। देखो पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट यहाँ लिखेंगे, ठीक है। 15% का क्या हो रहा है, हमें क्या हो रहा है, हमें प्रॉफिट हो रहा है, इसलिए हमने क्या में लिखा, पॉजिटिव में लिखा। और 9% का हमें लॉस हो रहा है, ठीक है। और ओवरऑल ट्रांजैक्शन पे हमें क्या हो रहा है, तो 0%, ना हमारे प्रॉफिट हो रहा है ना हमारे लॉस। हम लोग इसको यहाँ खींचेंगे, इसको यहाँ खींचेंगे, यहाँ और यहाँ। हमने आपको एक चीज़ समझाया है, अगर आपने मुझसे हमसे पढ़ पढ़ा है, ठीक है, तो आपको ये चीज़ पता होगा कि जब भी प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है, हमें किस पे मिलता है, हमें सीपी पे मिलता है। तो मतलब जो भी ये आएगा यहाँ, इसको माइनस करके तो यहाँ क्या आएगा, सीपी का वैल्यू आएगा, ठीक है। तो हम लोग ने इसको यहाँ से माइनस किया तो यहाँ तो ये 15 आ गया, 0 ये इस, इस पैटर्न में जा रहे हैं तो 0, ठीक है, 15 माइनस 0 15, 0 माइनस 9 जीरो माइनस माइनस है तो यहाँ फिर से आपका क्या आ जाएगा, यहाँ नाइन आ जाएगा। और इन दोनों को अगर आप काटोगे थ्री से तो यहाँ थ्री थ्री ज़ा नाइन और यहाँ आपका आ जाएगा पाँच। तो टोटल पहला का जो सीपी है वो तीन आ गया और दूसरा का जो सीपी है वो एट आ गया, ठीक है। तो अगर इन दोनों को आप सम करते हो तो टोटल कितना आ गया, एट आ गया। और एट यूनिट मुझे कितना दिया हुआ है दोनों का, यहाँ दिया हुआ है टू वन सिक्स जीरो, ठीक है। यहाँ आपको समझ में आ गया। तो ये कितने टाइम से आप डायरेक्टली आप समझ जाओगे दो सौ सत्तर टाइम है, मतलब जो हमारा वैल्यू मिल गया, ठीक है, वन यूनिट का वैल्यू मिल गया, वो कितना मिल गया दो सौ सत्तर, ठीक है, वन यूनिट का वैल्यू। तो मतलब पहला का सीपी कितना है, थ्री यूनिट है, तो थ्री इंटू अगर हम दो सौ सत्तर करेंगे तो ये हमारा कितना आ जाएगा, जीरो का जीरो, इक्कीस और छः सात एक आठ, आठ सौ दस, मतलब पहला का जो सीपी है वो आठ सौ दस है। तो हम डायरेक्टली देखेंगे, पहला हम से हम चेक कर लेंगे तो जो हमारा जो आंसर जो आ जाएगा ये आ जाएगा हमारा सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। और दूसरा का निकालोगे तो तेरह सौ पचास आपका आएगा। और दोनों को अगर ऐड कर देते हो, ठीक है, अगर दोनों को ऐड कर देते हो तो आपका कितना आ जाएगा, टू वन सिक्स जीरो आ जाएगा, ठीक है। समझ में आया? कभी-कभी आप ऑप्शन में ये करके आप जरूर देखना, इससे भी आप एलिमिनेट कर लोगे कि दोनों का सम जो होना चाहिए टू वन सिक्स जीरो होना चाहिए, ठीक है। तो कभी-कभी इससे भी बन जाता है, तीनों, तीनों क्या होता है कि तीनों में स-, आ, जो सम होगा वो टू वन सिक्स जीरो नहीं होगा, बट किसी एक में होगा जो आपका आंसर होगा। तो इससे भी लोग और जो आपको एग्जामिनर वो फंसाने की कोशिश करता है, और इस क्वेश्चन को आप विद इन ए सेकेंड कर लेते अगर आपको इस चीज़ का समझ रहता कि दो, अगर हम लोग जब भी मिक्सचर का बात कर लें, प्रॉफिट और लॉस को हम लोग मिला लें, ठीक है, और ओवरऑल चीज़ हमें पता हो या लॉस हो रहा है या गेन हो रहा है, तो आप ये कंसेप्ट यहाँ लगा सकते थे, ठीक है। समझ में आया? चलिए, आशा करता हूँ आप सबने सॉल्व किया होगा। यही चीज़ यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, इसका पीडीएफ मैं दे दूंगा, ठीक है, आप Telegram ज्वाइन कर लेना। ऐसे मैथ्स में आपको मेन चीज़ आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। ओके, सो आपके लिए स्पेशली हम फिर से हम आपको बता दें, जितने लोग भी सिलेक्ट हुए हैं लास्ट बैच से, इवन वो हर वो क्वेश्चंस करके आए हैं जो लोग छोड़ के आए थे लास्ट बैच, जो चौबीस सौ वाले जितने भी हमसे जुड़े हुए थे, ठीक है। बहुत लोगों का हमने इंटरव्यू ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। तो अगर आपको इस बार ही श्योर सिलेक्शन लेना है तो हमारा मैथ्स एंड रीजनिंग वाले कोर्स से जोड़ सकते हो। इस नंबर पे आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ पेमेंट करना है, ये नॉमिनल चार्जेस है, ठीक है। ये कोर्स जब आप लोगे इसके साथ ही आपको हर वो चीज़ प्रोवाइड किया जाएगा, टॉपिक वाइज वीडियो, ठीक है, उसके बाद प्रैक्टिस सेट, हर वो चीज़ आपको प्रोवाइड किया जाएगा जिसका आपको एग्जाम निकालने में बहुत मदद होगी। मतलब you will be among the topper, but वो चीज़ आपको करना पड़ेगा जो भी वीडियोस आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। प्लस आपको जो बीपीएससी का जो दस मार्क का क्वेश्चन आता है वो भी आप टेन आउट ऑफ टेन स्कोर कर पाओगे, क्योंकि हम यहाँ परमुटेशन से लेके आपका प्रोबेबिलिटी से लेके वो सब टॉपिक करेंगे जो आपको यहाँ पूछा जाता है। तो ये नंबर है, इस पर ही आपको फ़ोन पे, गूगल पे या जो भी है आपके पास उससे, और इस पर स्क्रीनशॉट भेज देना है आपको Telegram पे, ठीक है। चलो अब ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप ध्यान से देखना, इस टाइप के क्वेश्चंस वो देते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखो, अब मैं बताऊंगा कि आपको जब भी आप कोई भी मैथ्स के क्वेश्चंस करते हो हमेशा याद रखना आपके पास ऑप्शंस रहता है, ऑप्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मैथ्स के क्वेश्चंस के लिए, ठीक है। देखो यहाँ बोला है कि किसी पिकनिक पार्टी में प्रत्येक सदस्य ने उतने रुपए के दुगने रुपए दिए जितने कि कुल सदस्य थे, और इस प्रकार कुल इतना रुपया जमा हो गया, तो उस पार्टी में उपस्थित सदस्य कितने थे। देखो इस बार भी जो आया था हैंडशेक वाला आया था, आपको अगर याद हो प्री में जो आया था हैंडशेक, कितने नम हाथ मिलाते, इस टाइप के जो होते हैं ना, मतलब थोड़ा लॉजिकल और थोड़ा मतलब जो आ, मिक्सचर ऑफ द क्वेश्चंस कर लेते हैं, थोड़ा लॉजिकल लॉजिक यूज करके करने वाले, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखो तो यहाँ बोला है कि कोई एक पिकनिक है, ठीक है, कोई एक पिकनिक है, किसी पिकनिक में क्वेश्चन आपने पढ़ लिया होगा, तो हम मान लेते हैं कि पिकनिक में जो लोग हैं वो एक्स हैं, ठीक है, कितने हैं वो एक्स हैं। तो अब और क्या पूछा है कि each member of a picnic, ठीक है, उतना पैसा दिया, जितने भी लोग हैं पार्टी में, पिकनिक पार्टी में, उतने पैसे दिए हैं, कितना, जितना कि लोग हैं उसके डबल उन्होंने पैसा दिया। मतलब अगर लोग एक्स है तो हर लोग ने कितना पैसा दिया, हर मेंबर ने कितना पैसा दिया, टू एक्स दिया है। तो इतने लोग हैं और हर लोगों ने कितना पैसा दिया है, टू एक्स दिया है। तो x into two x equal to क्या हो गया, थ्री जीरो फोर टू। बस इतना ही तो करना था, आ गया आपका आंसर। यहाँ आ जाएगा आपका एक्स स्क्वायर, यहाँ आ जाएगा आपका टू, यहाँ आ जाएगा थ्री जीरो फोर टू, ठीक है। अगर इसको आप सॉल्व करते हो तो एक्स के अंदर आपका आ जाएगा, इसको आप टू से डिवाइड करोगे तो टू से जब डिवाइड करोगे तो ये आपका आ जाएगा पंद्रह और दो और एक, फिफ्टीन ट्वेंटी वन आपका यहाँ आ जाएगा और रूट ऊपर आ जाएगा। अब अगर आपने ई एस आई मेंस दिया है, ठीक है, सॉरी ई एस आई मेंस, इस बार का जो दरोगा का प्री में एक क्वेश्चन इस टाइप का रूट्स पे क्वेश्चंस दिए हुए थे, कौन कितना फास्ट अगर रूट्स आपको सॉल्व करने आता है, ठीक है। तो देखो जब भी रूट्स में इस तरीके का आ जाए ना, तो हमने आपको यहाँ क्या दिया, वन फाइव टू वन आपको निकालना है, तो बस पेयर में बना लेना। तो पेयर में हमने बनाया, ठीक है, पेयर में जैसे बनाओगे तो देखो लास्ट डिजिट, देखो लास्ट डिजिट क्या है, वन है, तो आइदर क्या हो सकता है, यहाँ नाइन हो सकता है या वन हो सकता है। और यहाँ क्या है आपका पंद्रह है, पंद्रह मतलब क्या किसके बीच का है ये, तो आइदर यहाँ थ्री हो सकता है या फोर हो सकता है। और आपने हमेशा, आपको पता है कि जब इस साइड वाला लेते तो हमेशा छोटा वाला लेते, ठीक है। अब यहाँ तो थ्री आ गया, अब यहाँ क्या आएगा आपको ये सोचना है, ठीक है। अब जब भी इस टाइप का आए तो विद इन ए सेकेंड इन दोनों को मल्टीप्लाई करना, ठीक है। आपने मल्टीप्लाई किया और ये वाला जो है, ये वाला, ठीक है, ये वाला को इसको कंपेयर करना, क्या ये पंद्रह इससे बड़ा है, जी हाँ बड़ा है, तो हम लोग यहाँ बड़ा वाला लेंगे, तो ये हो जाएगा बड़ा हो गया थर्टी नाइन, इसका आंसर हो जाएगा। अगर ये चीज़ देखो तो यहाँ दो तीन चीज़ आपका वहाँ चेक हो गया, एक तो आपका स्क्वायर रूट उन्होंने चेक कर लिया और एक बेसिक लॉजिक चेक कर लिया। इसी चीज़ को हम एक तरीके से अप्रोच कर सकते थे अगर थोड़ा अगर आप दिमाग लगाओगे तो। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको समझा। अब देखो अब यहाँ से आप डायरेक्टली चेक भी कैसे कर सकते थे, अगर आपके पास थोड़ा सा दिमाग अगर लगाओगे, थ्री जीरो फोर टू है, ठीक है, थ्री जीरो फोर टू है आपका, ठीक है। अब उसने बोला है कि जितने लोग होंगे, मैंने एक्स लिया था, उसका डबल उन्होंने पैसा दिया है हर एक मेंबर ने। तो अगर मैं मान लेता हूं कि मेरा थर्टी नाइन है, मैं बताऊंगा विद इन ए सेकेंड चेक कैसे करेंगे। अगर थर्टी नाइन है लोग हैं तो हर एक मेंबर ने कितना पैसा दिया होगा, इसका डबल दिया होगा, तो टू इंटू थर्टी नाइन आएगा। और लास्ट डिजिट मेरा क्या है, लास्ट डिजिट मेरा टू है। तो अगर मैं इसको सिर्फ लास्ट डिजिट चेक करता हूँ, नौ नौ अट्ठारह हो गया तो यहाँ आठ हो गया, नौ सात तिरसठ, नौ आठ बहत्तर, तो नौ सात तिरसठ, नौ आठ बहत्तर, लास्ट डिजिट टू आ रहा है, तो डायरेक्टली हम इसको भी मार सकते थे। बट अगेन ये क्या ऑप्शन मेथड होता है, तो हो सकता है अगर दो अगर ऐसा अगर आपको दिख जाए लास्ट तो आप चेक कर लेना। आप अगर इसको टोटल मल्टीप्लाई करोगे तो आपका कितना आ जाएगा, ये थ्री जीरो फोर टू आ जाएगा। तो आप ऑप्शन से भी कर सकते थे, बट ये है कि एग्जाम में दिमाग इतना चलना चाहिए। अब वो कैसे चलेगा, सिंपल है, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना दिमाग आपका चलेगा, ठीक है। तो दो क्वेश्चन थे, आशा करता हूँ आपने अभी तक two out of two score किया होगा। अब देखो ये बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, ठीक है, बस समझ का फेर है। देखो, if the sum of a square of a three consecutive natural number is एक सौ दस, then the smallest of this natural number, natural number आपको पता है, ठीक है, नेचुरल नंबर जो स्टार्ट होता है वो वन से स्टार्ट होता है, वही होल नंबर कहाँ से, नेचुरल नंबर होता है वन टू थ्री फोर इस तरीके से। होल नंबर बोले तो जीरो से स्टार्ट होगा, जीरो वन टू थ्री फोर, ठीक है। इंटीजर, इंटीजर में सब आ जाता है, ठीक है। तो ये सब बेसिक है, नंबर सिस्टम से आपको पूछ लिया जाएगा, इसमें भी कंफ्यूज हो जाओगे आप लोग, ठीक है। देखो तो पूछा है कि if the sum of the square of a three consecutive natural number is इतना है, ठीक है, then the smallest of this natural number is, यदि तीन क्रमांक प्राकृतिक, ठीक है, और नेचुरल नंबर जिसको हिंदी में बोलते हैं, प्राकृतिक संख्याओं का वर्गों का योग एक सौ दस है, तो उनमें से सबसे छोटा जो नेचुरल नंबर है वो क्या है। मैं मान लेता हूँ कि छोटा नेचुरल नंबर फाइव है, तो अगला क्या होगा, सिक्स होगा, उसके आगे क्या होगा, सेवन होगा। तो इसका अगर स्क्वायर करता हूँ तो ट्वेंटी फाइव होगा, इसका अगर स्क्वायर करता हूँ तो थर्टी सिक्स होगा, इसका स्क्वायर करता हूँ तो फोर्टी नाइन होगा। तो अगर ये चीज़ सही हो गया तो इसका सम कितना आना चाहिए, दस आना चाहिए, ठीक है, मतलब एक सौ दस आना चाहिए। तो देख लो, ठीक है, ये हो गया नौ एक दस पंद्रह, पंद्रह हो गया पाँच, बीस हो गया, चार तीन सात, आठ एक नौ, नौ एक दस, मतलब ये वाला ही इसका सही आंसर है। मैंने सिर्फ छोटे से, उसने क्या सबसे छोटा नंबर वो कौन है, तो मैंने मान लिया कि सबसे छोटा नंबर पाँच ही है, ठीक है। तो ऑप्शन से मैंने इसको डायरेक्टली कर दिया। इसको अगर आप फिर से एक्स लेके करोगे तो वो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग हुआ, बट जैसा कि हमने बताया है आपको, तो हुआ क्वेश्चन नंबर थ्री आपने भी हमको हमको आपको वो सिखाना है जो एग्जाम में कैसे किया जाता है, ठीक है। तो यही है फाइव का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा एक सौ दस। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फोर आपका आ गया, ठीक है।
अब इसमें देखो क्या है, the greatest number that divide one two two and two four three leaving respectively two and three as a remainder. मतलब वो सबसे बड़ा नंबर, ठीक है, आपको खोजना है। जब वो 122 को डिवाइड करे और 243 को डिवाइड करे तो हर केस में जो रिमाइंडर है 2 और 3। ये तो काफ़ी बेसिक सा क्वेश्चन है, मतलब छोटा छोटा दे दिया तो आप इजीली कर लोगे, बट यहाँ आप कंसेप्ट समझना, ठीक है। आपको वो बड़ा से बड़ा नंबर ढूंढना है, ठीक है, ठीक है। जब वो 122 को डिवाइड करे और 243 को डिवाइड करे, ठीक है, तो क्या हो, वो 2 और 3 रिमाइंडर छोड़ दे, ठीक है। तो अब एक चीज़ यहाँ समझना, तो मैं इन दोनों का क्या करता हूँ, सबसे पहले क्या करता हूँ, 122 में से माइनस टू कर देता हूँ तो ये 120 आ जाएगा, ठीक है। और वन टू फोर्टी थ्री में मैं माइनस थ्री कर देता हूँ तो ये क्या आ जाएगा आपका 240 आ जाएगा, ठीक है। और इन दोनों का मैं एचसीएफ निकालूंगा। एचसीएफ क्या होता है, मैंने आपको पढ़ाया with in a second HCF कैसे निकालते हैं। तो एचसीएफ वो नंबर होता है जो इन दोनों को, ठीक है, इन दोनों को, ठीक है, डिवाइड कर देगा। एचसीएफ मतलब वो बड़ा से बड़ा नंबर जो इन दोनों को डिवाइड कर देगा। तो इन दोनों का एचसीएफ अगर मैं निकाल लेता हूं तो एचसीएफ क्या होगा, मैंने आपको एचसीएफ निकालने सिखाया था, विद इन ए सेकेंड कैसे निकालते हैं जल्दी बताओ। जो भी नंबर दिया हो उन नंबरों को पहले क्या निकालोगे आप, डिफरेंस निकालोगे। तो इसका डिफरेंस क्या आएगा 120, वही आपका एचसीएफ होगा या उसका फैक्टर एचसीएफ होगा। तो पहले हम डिवाइड करके देखते हैं क्या ये इन दोनों को डिवाइड करता है, तो जी हाँ 120 120 को डिवाइड कर देगा, 240 240 को, ये 120 120 को भी डिवाइड कर देता है और 240 को भी डिवाइड कर, मतलब आपका 120 और 240 का जो एचसीएफ है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, वो बड़ा से बड़ा नंबर जो इन दोनों को डिवाइड कर देगा वो 120 है, और यही आपका आंसर हो जाएगा। बोलो क्यों, क्योंकि ये 120 हो गया और 120 में अगर हम, क्योंकि हमने 2 माइनस किया था तो 2 अगर लगा देते हैं तो 122 आ जाएगा, और 122 को अगर 2 से डिवाइड करें, 122 को 122 को अगर 1/20 से डिवाइड करेंगे तो हमारा रिमाइंडर 2 बचेगा। उसी तरीके से इसका भी बेसिक है, समझ में आ गया। सिंपल सा एचसीएफ का कंसेप्ट आपको लगाना था। सबसे पहले हमने क्या किया, जो भी रिमाइंडर बचता है उसको हमने माइनस कर दिया उससे और उसका एचसीएफ निकाल लिया और वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये सबसे बेसिक पैटर्न है एचसीएफ एलसीएम का, ठीक है। तो 120 इसका आंसर हो जाएगा। अब देखो, अब ये भी अच्छा सा क्वेश्चन है, ठीक है, अब ध्यान से देखना, ठीक है। दो संख्याओं को अगर लघुत्तम समवर्तक, that means LCM का बात कर दी, LCM of a two number is 12 times their HCF. देखो जब भी क्वेश्चन हार्ड लगे ना उसको लिख लिया करो। तो एलसीएम जो क्या है आपका 12 टाइम्स से क्या एचसीएफ, ठीक है, ये बोला है यहाँ, ठीक है। उसके बाद sum of H C F and L C M क्या दिया हुआ है कि H C F plus L C M आपको क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है आपका 403, ठीक है। मुझे पता है कि एच सी एफ और एक नंबर आपको दिया हुआ है दूसरा नंबर, तो जैसे ही आपको ये आपको जैसे ही आपको यहाँ दिखा कि एक नंबर दिया है दूसरा नंबर निकालना है, तो आपको एक फॉर्मूला तो याद ही होगा, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, मतलब दो नंबर का जो गुणनफल होता है वो क्या होता है, उसके एच सी एफ और एल सी एम का गुणनफल होता है, ठीक है। मतलब दो H C F L C M को अगर गुना करोगे तो किसके इक्वल होंगे, उसके दो, उस दो नंबर के गुणनफल के इक्वल होंगे जिसका हम लोग ने H C F L C M निकालना है। तो सिंपल पहले हम लोग को H C F L C M निकाल लेते हैं, उसके बाद हमें यहाँ एक नंबर दिया हुआ है तो दूसरा नंबर भी मिल जाएगा। तो H C F L C M लिख दिया 403 और एल सी एम कितना है हमने अभी देखा, तो एल सी एम कितना है हमारा 12 टाइम ऑफ एच सी एफ है, ठीक है। तो ये 403 हो गया हमारा। तो इन दोनों को लिखेगा तो क्या हो जाएगा, 13 एच सी एफ हो जाएगा, ठीक है, ये 403 हो जाएगा। तो एच सी एफ का वैल्यू कितना आ जाएगा आपका, थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन और वन और थ्री, ठीक है ना, थर्टी वन ही आएगा ना, हाँ थर्टी वन ही आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। तो तेरह आ गया इसका, थर्टी वन आ गया इसका एच सी एफ। अब हमने क्या किया, H C F into L C M equal to होता है प्रोडक्ट ऑफ, मान लो नंबर एक्स एक है और दूसरा नंबर तो हमें पता है क्या है 93, ठीक है। तो एच सी एफ हमने लिख दिया 31 और एल सी एम क्या है 12 टाइम ऑफ एच सी एफ, तो 12 time of H C F, H C F क्या है 31 और यहाँ हमने एक्स इंटू नाइन्टी थ्री लिख दिया, ठीक है। तो ये तो हो जाएगा थर्टीन थ्री जा नाइन्टी थ्री, थर्टी वन थ्री जा नाइन्टी थ्री और यहाँ से थ्री से ये काट दोगे तो ये फोर टाइम्स आ जाएगा और ये जो x का वैल्यू जो आ जाएगा फोर वन जा फोर और फोर थ्री जा ट्वेल्व, वन ट्वेंटी फोर जो होगा उसका वो दूसरा नंबर होगा, ठीक है। बेसिक था, समझ में आया कि कैसे करना है, ठीक है। ये सबको और भी आप शॉर्ट कर सकते हो, ठीक है। मैं बताऊंगा कि कैसे इसको आप मतलब ऑप्शन से सबसे भी कर सकते हो, बट अभी कुछ कुछ बेसिक्स है जो आपको मुझे बता देना चाहिए, ठीक है, इसलिए मैं इस तरीके से आपको करवा रहा हूँ, ठीक है। तो इसका 124 इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अभी ये देखो, ठीक है, ये चीज़ बहुत ही समझने वाला है, ठीक है, आप ध्यान से समझना, इसमें कुछ चीज़ और भी नया चीज़ मैं बताऊंगा आपको, ठीक है, देखना। एक आदमी, ठीक है, मैं इंग्लिश में पढ़ लेता हूँ, हिंदी में वाला आप देख लोगे। Man travel a certain distance at a twelve kilometre per hour. एक कोई आदमी है, ठीक है, जो कोई एक सर्टेन डिस्टेंस, मतलब यहाँ डिस्टेंस फिक्स हो गया, आपको समझ में आ गया होगा। A man travel a certain distance at a twelve kilometre per hour and return to the starting point at nine kilometre per hour, ठीक है, मतलब 12 किलोमीटर के हिसाब से गया और 9 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से वो वापस आए। The total time taken by him for the entire journey, और टोटल टाइम कितना लगा उसको को, तो यहाँ डायरेक्टली लिख लो इतने अच्छे के साथ सेवन बाई थ्री आवर उसको टोटल टाइम लगा। तो पूछा है टोटल डिस्टेंस, आपको पता है कि डिस्टेंस इक्वल टू होता है स्पीड इंटू टाइम, ठीक है, बट स्पीड यहाँ तो क्या है दो दिया हुआ है, मतलब ऐसे गया और ऐसे आया, मतलब क्या दो स्पीड हो गया, मतलब क्या हम यहाँ एवरेज स्पीड निकाल पाएंगे। तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या है, two x two into X Y X plus Y into time जो है यहाँ टाइम लिख दें। बट यहाँ एक चीज़ आज समझने के लिए मैं आपको बता दूं, क्योंकि एग्जाम में वो ट्विस्ट करेंगे। अब यहाँ ध्यान देना कि मान लो यहाँ डिस्टेंस फिक्स है, इतना कोई स्पीड से गया फिर इतना आ गया, मान लो ये डिस्टेंस अगर फिक्स ना हो, मान लो यहाँ से यहाँ गया फिर से यहाँ से यहाँ गया और इसका एवरेज स्पीड निकालने बोले तब कैसे करोगे, तब तो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा, तो उसका भी मैं बताऊंगा। पहले अगर देखो अगर सिंपल ये क्वेश्चन दिया जाए तो आप इसको कैसे करोगे, टू इंटू एक्स आपका क्या दिया हुआ है, ट्वेल्व दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद नाइन के सब क्वेश्चंस पहले खुद ट्राई करना है, ठीक है, नाइन दिया हुआ है और इसको अगर आप करोगे तो ये आपका कितना आ जाएगा, ठीक है। तो देखो फॉर्मूला याद रखना टू एक्स वाई, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा यहाँ ट्वेंटी वन आ जाएगा और टाइम कितना है मुझे दिया है सेवन बाई थ्री दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से ये कट जाएगा थ्री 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 नाइन, ये कट जाएगा यहाँ से और ये ट्वेंटी फोर किलोमीटर जो है आपका डिस्टेंस हो जाएगा। बट अभी यहाँ समझना जो मैं आपको चीज़ें समझाना चाहूँ, ये तो बेसिक हो गया। अब देखो जो मैं आपको समझाने, क्योंकि अगर ये दो तीन स्पीड अगर दे दिया, मान लो यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, इस टाइप के, तो याद रखना इस टाइप के क्वेश्चंस को आपको क्या, मैंने पहला मान लिया कि मेरा स्पीड है ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर, दूसरा मैंने मान लिया मेरा दूसरा जो यहाँ दिया हुआ है नाइन किलोमीटर पर आवर, ये मेरा स्पीड है, ठीक है। इन दोनों का एलसीएम कितना होगा, छत्तीस होगा। तो ये जो छत्तीस जो एलसीएम लिखेंगे वो हमारा डिस्टेंस हो गया, ठीक है। अब देखो ये डिस्टेंस हो गया, तो पहला में टाइम कितना ले रहा है, थ्री आवर ले रहा है, बारह का बारह चौबीस हुआ था छत्तीस, और दूसरा में कितना ले रहा है, चार आवर, नक्का नौ अठारह छत्तीस, टोटल टाइम कितना हो गया यहाँ सेवन हो गया। पर मुझे दिया हुआ कितना टाइम है, सेवन बाई थ्री, क्योंकि इसको देखोगे तो ये सेवन बाई थ्री आएगा, सेवन बाई थ्री, तो मतलब इस कंसेप्ट के हिसाब से सेवन आ रहा है, ठीक है। बट मुझे ओरिजिनली कितना दिया हुआ है सेवन बाई थ्री, तो वन यूनिट का वैल्यू कितना आ जाएगा आपका वन बाई थ्री आ जाएगा। अब सिंपल है, वन यूनिट का वैल्यू अगर वन बाई थ्री है तो थर्टी सिक्स यूनिट का वैल्यू कितना होगा, one by three into thirty six मतलब बारह। विद इन ए सेकेंड आप निकाल सकते हो अगर ये कंसेप्ट आपको पता हो, ठीक है। इसको कभी हम और एलोबरेट करेंगे, बट अभी जो समझाए बस इतना याद रखना, क्योंकि अगर डिस्टेंस कांस्टेंट है और जिस डिस्टेंस पे गया उसी डिस्टेंस से वो वापस आ गया, तब तो ये वाला फॉर्मूला लग जाएगा two X Y X plus Y average speed के लिए। बट, बट अगर यहाँ से यहाँ गया फिर यहाँ गया फिर वापस आया, थोड़ा वो ट्विस्ट कर दे, तब आपको इस तरीके से निकालना है, ठीक है। चलिए यही चीज़ ये दिया है बेसिक, और फिर से इस टाइप से जो मैंने करवाया दोनों आपको दिया हुआ है। अब ये बेसिक सा क्वेश्चन है, जल्दी से आपको करके दिखाना है। वीडियो को पॉज कर लिया करो, ठीक है, पहले खुद से सॉल्व किया, एकदम एक एक क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ ना, डायरेक्टली एग्जाम में आपको देखने के लिए मिलेगा सेम कंसेप्ट पे।
अब यहाँ दिया हुआ है कि x plus y equal to seven है, ठीक है, और x y equal to ten है, तो इसका वैल्यू पूछा है, ठीक है। तो डायरेक्टली कुछ भी ले लो, x equal हम लोग फाइव लेते हैं तो y equal to कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, तो सेवन हो जाएगा। इसको अगर डायरेक्टली यहाँ अगर मैं लाऊं और नीचे अगर मैं लिख दूँ x cube into y cube, ऊपर क्या आ जाएगा, y cube plus x cube आ जाएगा, ठीक है। अब डायरेक्टली वैल्यू रख दो तो y मैंने कितना आता है एट हो जाएगा, फिर x कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक है, वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, x cube x one twenty five into y cube eight हो जाएगा, तो ऊपर आ जाएगा वन थर्टी थ्री और नीचे आ जाएगा आपका आठ सौ हज़ार आ जाएगा, ठीक है, आठ सौ हज़ार आ जाएगा, ठीक है। तो zero point one three three इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए यही चीज़ है आपका यहाँ। अब ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो आपने बहुत बार बिहार के एग्जाम में देखा होगा, ठीक है। तो आपको बताना है कि इसका सही आंसर क्या है, ठीक है। यहाँ ए बी दो मेन ऑप्शन कट गया है, ठीक है, इसका आप पंद्रह परसेंट भी लिख लो और डी यहाँ बीस परसेंट लिख लो ऑप्शन में, ठीक है। अब देखो यहाँ क्या बोला है, बाय सेलिंग 72 आर्टिकल, ठीक है, a loss equal to the selling price of eight article was incurred, what is the loss percentage, ठीक है। 72 वस्तु बेचने पर आठ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हानि हुई है, हानि प्रतिशत ज्ञात करो, यहाँ ये पूछा गया है, ठीक है। समझ में आया, आ गया होगा। अब देखिए यहाँ ध्यान से देखिएगा कि यहाँ क्या बताया जा रहा है आपको। देखो यहाँ बोला, आप एक चीज समझो, लॉस हुआ है, लॉस हुआ है, लॉस मतलब क्या, लॉस जैसे ही हुआ मतलब क्या, आपने ज्यादा पे खरीदा और कम पे बेच दिया, ये कंसेप्ट तो आपका क्लियर होगा यहाँ, ठीक है। अब यहाँ ध्यान से देखना, बोला कि बाय सेलिंग 72 आर्टिकल, तो मान लो कि 72 आर्टिकल का जो सीपी था, क्रय मूल्य था, माइनस 72 आर्टिकल का जो विक्रय मूल्य है, इन दोनों को अगर माइनस करते हैं तो मेरा क्या मिल जाएगा, लॉस मिल जाएगा। और लॉस कितना हुआ है, आठ, आठ आर्टिकल का विक्रय मूल्य के बराबर था, आठ आर्टिकल का विक्रय मूल्य के बराबर। इसको इधर ले जाऊं, 72 सीपी हो जाएगा और इधर आ जाएगा तो ये 80 एसपी हो जाएगा, ठीक है, हो जाएगा। आप आठ से काट सकते हो, नौ सौ तिरसठ, नौ आठ बहत्तर और ये दस, तो सीपी बाई एसपी का अगर आप रेशियो लिखते हो तो ये क्या आ जाएगा दस, ठीक है, सीपी आ जाएगा दस और एसपी आ जाएगा आपका नौ। डिफरेंस कितना है, वन यूनिट का, ठीक है, वन लॉस हुआ है और सीपी कितना है टेन, तो वन बाई टेन मतलब क्या होता है रेशियो में, इसका अगर निकालोगे तो टेन परसेंट इसका लॉस हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया, बहुत ही अच्छा, प्लीज़ बताइएगा, बाकी आप शेयर जरूर करो, ठीक है। और जिस तरीके से हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं आप उस तरीके से अप्रोच करने की कोशिश करो, ठीक है। So thank you so much guys, hope you आपको मज़ा आया होगा, ठीक है। और बाकी आप बताइएगा, बाकी जितने लोग चाहते हो कि इस बार सिलेक्शन आपको लेना है, ठीक है, वीडियोस यूट्यूब पे आते रहेंगे, बट अगर आपका बेसिक, और इस बार ना आप ये मत करो कि सर लेना है नहीं लेना है, ठीक है, it's just about three hundred rupees, ठीक है। आपको सिलेक्शन अपना इंश्योर करना है और राजगीर के दरवाजे पे सिर्फ पहुंचना नहीं है, अंदर भी जाना है, ठीक है। So thank you so much, और किसी भी तरीके का डाउट हो बताइएगा। जय हिंद।